2023 के जनवरी मंथ में Ram Charan versus Prabhas versus Hrithik Roshan होने वाला है और तीनों में से किसी को न किसी को नुकसान झेलना ही पड़ेगा। मतलब इतनी बड़ी बड़ी पिक्चरें हैं भाई साहब। Ram Charan की RC 15 तीन सौ करोड़ रुपये बजट होने वाला है। Hrithik Roshan का एरियल एक्शन मूवी होने वाला है, मतलब टॉम क्रूज के टॉप गन टू की तरह होने वाला है। मतलब भाई साहब प्लेन प्लेन आपस में लड़ाई करेंगे। मतलब आज तक इंडिया में ऐसा कोई पिक्चर नहीं आया, मतलब उसका क्रेज सबसे ज़्यादा होगा। और साथ में जो Prabhas का project k आएगा ये तो भाई साहब साइंस फिक्शन होने वाला है, मतलब इसका भी क्रेज बहुत ज़्यादा होगा। और जो Ram Charan का RC 15 होने वाला है भाई साहब, उसका कॉन्सेप्ट पॉलिटिक्स वाला है।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
पॉलिटिक्स वाला है तो भाई साहब उसको ज़्यादा प्रेफर नहीं करेगी, बल्कि project k को प्रेफर करेगी या फिर Hrithik Roshan के फाइटर को। और फाइटर का कॉन्सेप्ट बहुत तगड़ा होने वाला है, मतलब आज तक इंडिया में ऐसा हुआ भी नहीं है और पब्लिक उसको देखेगी भी भाई साहब, क्योंकि भाई साहब पब्लिक आज तक देखी नहीं है, हॉलीवुड में देखी है, जबकि सिनेमा हॉल में जब देखेगी तो मजा पाएगी। और आप लोग को बता दें Ram Charan को तो दो हज़ार बाईस बहुत समय अच्छा बीता, लेकिन दो हज़ार तेईस उनके लिए बुरा बीतने वाला है, क्योंकि भाई साहब उनके सामने दो शेर बैठे हैं और शेर कभी भी इनको पीट सकते हैं, मतलब बीट कर सकते हैं। और Hrithik Roshan का तो आएगा 2024 में ही पिक्चर कई सारा आएगा, जिससे कि क्रिस फोर भी आ सकता है और साथ में आएगा वार टू, वार टू भी आ सकता है, जबकि Prabhas का project तो आएगा ही। और साथ में उसके बाद हो सकता है स्पीड भी आ जाए, स्पीड आएगा तो बीट भी कर सकते हैं Hrithik Roshan को भी। लेकिन भाई साहब Prabhas का प्रेफर हो सकता है कि Prabhas जो project k हो नंबर वन पर चला जाए, Hrithik Roshan का जो फाइटर नंबर टू पर, और Ram Charan के RC 15 का तो बात ही छोड़ो।
साले तू।
मैं Ram Charan का रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन भाई साहब Ram Charan से विनम्र निवेदन है कि कृपया करके आप जनवरी मंथ से मूवी को थोड़ा सा टाल लें, नहीं तो आपकी मूवी फ्लॉप हो सकती। अरे खैर खैर फ्लॉप मत बोलो यार, तेलुगु में उनका बहुत ज़्यादा तगड़ा वाला क्रेज है, बहुत ज़्यादा, और साथ में तमिल में भी। लेकिन भाई साहब, लेकिन अगर हिंदी में आपको पैसा कमाना है तो आपको मूवी को टालना पड़ेगा, क्योंकि भाई साहब Hrithik Roshan का क्रेज हिंदी लेवल में बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा। और साथ में Prabhas का भी project का क्रेज बढ़ने वाला है, मतलब आपको टालना पड़ेगा मूवी को, नहीं तो आपका मूवी डिजास्टर हो सकता है और कोई रोक भी नहीं पाएगा।
अच्छा।
खैर मैंने अपना पर्सनल पॉइंट भी बता दिया कि Prabhas versus Hrithik Roshan versus Ram Charan होने वाला है और किसी ना किसी को नुकसान तो झेलना पड़ेगा। जाहिर सी बात है, जब तीन शेर आपस में लड़ते हैं तो भाई साहब एक ना को एक को मरना पड़ेगा, पक्का मरना पड़ेगा कि भाई साहब शेर है, कोई गीदड़ थोड़ी ना है तीनों, मतलब तीनों तगड़ा वाले हैं और तीनों लड़ेंगे जो आपस में किसी का किसी को नुकसान झेलना पड़ेगा। वैसे तुम लोग बताओ किसका नुकसान होगा और किसका सबसे ज़्यादा फायदा होगा। वीडियो को लाइक करके कमेंट में कमेंट करो, प्लीज करो, और हाँ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब चैनल को कर देना भाई।